Hello friends, welcome to my YouTube channel Stiphan Academy में आपका स्वागत है। और दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो मैं लेकर आया हूँ bscagriculture3rdsemester वालों के लिए। तो इसमें हम बात करेंगे bscagriculture3 rdsemester के dairyscience के पेपर के बारे में। तो dairyscience का जो आप लोगों का अगला एग्जाम होने वाला है, ये एग्ज़ाम जो आप लोगों का है ये पहले था आप लोगों का बाईस जनवरी को, लेकिन अब ये एग्ज़ाम आप लोगों का तीन फरवरी को हो गया है। तो चलिए इसके बारे में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता होगा, ये प्रीवियस ईयर दो हज़ार बाईस तेईस का पेपर है, जिसको मैं डिस्क्राइब करूंगा और आप लोगों को बताऊंगा इसमें किस प्रकार के क्वेश्चन आए थे। इसके बाद हम बात करेंगे कि इसका जो पेपर कोड है ए जी तीन हज़ार दस है, ए जी तीन हज़ार दस है। इसके बाद हम बात करेंगे तो इसमें टाइम जो रहता है दो घंटे का टाइम रहता है, मैक्सिमम मार्क्स पचास नंबर का रहता है। ठीक है, ये सब आप लोग अभी तक जितने भी एग्जाम दे चुके हैं तो उसमें आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि कौन सा पेपर कितने मार्क्स का आता है। तो चलिए इसमें हम बात करते हैं, सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं सेक्शन ए के। सेक्शन ए में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं लघुत्तरीय टाइप के, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस रहते हैं, जो कि पाँच नंबर के रहते हैं और सभी प्रश्न करने अनिवार्य होते हैं। इसमें देखते हैं पहला जो क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन हमारा क्या है कि दुग्ध की अम्लता क्या है। तो what is the acidity of milk, दूध की अम्लता जो होती है वो क्या होती है, इसको बताना है हम लोगों को। पाँच नंबर के हिसाब से इसका लिखना है। बी नंबर में पूछा गया एम बी आर टेस्ट क्या होता है, एम बी आर टेस्ट के बारे में इसको डिस्क्राइब करना है। आगे हम बात करेंगे कि दुग्ध का मानकीकरण क्या होता है, standardisation of milk, standardisation of milk किसे कहते हैं। इसके बाद आता है वैलेंटा परीक्षण, वैलेंटा परीक्षण किसे कहा जाता है, इसके बारे में डिस्क्राइब करना है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे कि double toned, double toned, toned एवं डबल टोन्ड दूध में क्या अंतर होता है, इसके बारे में भी आप लोगों को बताना है। इसके बाद बात करेंगे एफ नंबर पे हंसा परीक्षण क्या होता है, what is the Hansa test, Hansa test क्या होता है और इसे किसके लिए किया जाता है, इसके बारे में बताना है। इन सारे क्वेश्चन के आपके जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, इनके सारे उत्तर में आप लोगों को अन्य वीडियो में पार्ट में मिल जाएंगे, तो वो वीडियो आप लोग ज़रूर देखिएगा, उसमें आप लोगों को इन सारे क्वेश्चंस के जवाब मिलेंगे। इसमें आप लोग क्वेश्चन की तब तक आप लोग अपने आप से प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए इसके बाद हम बात करेंगे सेक्शन बी की। सेक्शन बी में देखते हैं, सेक्शन बी में जो रहता है लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चंस रहते हैं और इसमें चार दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं। एक प्रश्न करना होता है और प्रत्येक प्रश्न जो होता है वो दस अंकों का होता है। इसमें हम बात करेंगे सबसे पहले क्वेश्चन की। सबसे पहला क्वेश्चन रहता है कि दुग्ध अपमिश्रण की परिभाषा दीजिए। दूध में प्रयोग किए जाने वाले विभिन्न अपमिश्रक कौन-कौन से हैं। यूरिया एवं अरारोट की मिलावट ज्ञात करने के लिए परीक्षणों का उल्लेख कीजिए, किस परीक्षण का उल्लेख किया जाता है। ठीक है, इसके बाद हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर तीन की। क्वेश्चन नंबर तीन में अथवा में पूछा गया है कि मानकीकृत दूध क्या है, मानकीकृत दूध क्या होता है तथा दुग्ध उत्पादन की मात्रा एवं गुणवत्ता को प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन कीजिए। ठीक है, इसके बाद हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर चार की। क्वेश्चन नंबर चार में पूछा गया है कि श्वेत क्रांति का विस्तारपूर्वक वर्णन कीजिए। श्वेत क्रांति को डिस्क्राइब करना है आप लोगों को, ठीक है, डिटेल्स में। इसके बाद बात की गई है पाँच नंबर में। पाँच नंबर में पूछा गया है कि अयन में दुग्ध अवयवों, अवयवों के संश्लेषण की विवेचना कीजिए। दुग्ध सरल, दुग्ध क्षरण में हार्मोन का महत्व लिखिए।
तो ये हो गया सेक्शन बी आपका, सेक्शन ए सेक्शन बी हो गया। इसके बाद हम बात करेंगे सेक्शन सी की। इससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो इसे लाइक कर दीजिए, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और इसके dairyscience के क्वेश्चन आप लोगों को लगातार हमारे चैनल पर मिलते रहेंगे आपके एग्जाम तक। तो चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब भी कर लीजिए और पीडीएफ को पाने के लिए हमारे Telegram channel को जरूर ज्वाइन कीजिए, जिसकी लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन सेक्शन सी में। सेक्शन सी में क्या पूछा गया है कि लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो लॉन्ग आंसर टाइप के जो क्वेश्चन है वो क्या है कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होते हैं, जिनमें से प्रत्येक प्रश्न अनिवार्य होता है और एक प्रश्न दस अंकों का होता है। इसमें पहला क्वेश्चन जो पूछा गया है क्वेश्चन नंबर छः में क्या पूछा गया है, ये आप लोगों से पूछा गया है कि एक हज़ार किलोग्राम छः पॉइंट छः प्रतिशत चार पॉइंट छः प्रतिशत वाला वसा वाला दूध उपलब्ध है, इसमें से चौंसठ प्रतिशत वसा वाली क्रीम की कितनी मात्रा निकाली जाए ताकि शेष दूध में वसा का प्रतिशत चार पॉइंट दो हो जाए, ठीक है। ये हो गया एक क्वेश्चन। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट अथवा में क्वेश्चन क्या पूछा गया है क्वेश्चन नंबर सात में कि दूध परिरक्षी की परिभाषा लिखिए, दूध में प्रयोग किए जाने वाले विभिन्न परिरक्षी कौन से हैं और फॉर्मेल्डिहाइड एवं हाइड्रोजन परऑक्साइड की मिलावट का पता लगाने के लिए उचित परीक्षण को दीजिए, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आठ में। क्वेश्चन नंबर आठ में पूछा गया है कि दुग्ध विकास हेतु विभिन्न पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में विस्तार से वर्णन कीजिए, ठीक है, ये पूछा गया है। इसके बाद अथवा में नौवें नंबर में क्वेश्चन आता है हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि दुग्ध यंत्रों की सफाई एवं निर्जमीकरण का सविस्तार से वर्णन कीजिए। Describe in detail about the cleaning and sanitization of dairy equipments, इसके बारे में बताया गया है। तो dairy के जो जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं जो इंपॉर्टेंट है वो उसका वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड हो जाएगा एग्जाम तक। तो अगर चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए और पीडीएफ को पाने के लिए हमारे Telegram channel को अवश्य ज्वाइन करें, जिससे आप लोगों की हेल्प होगी, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।